टापलोजिकल स्पिशिस कंसेप्ट इसको समझने से पहले हम देखते हैं कि स्पिशिस है क्या बिसेखली स्पिशिस क्लासिफिकेशन का बेसिक यूनट है फंडामेंटल यूनट है अगर हम देखें लिट्रेचर को सर्वे करें तो ये पता चलता है के तक्रीबन 20 के करीब different किसम के species concepts हैं इस module के अंदर हम typological species concept के बारे में बात करेंगे typological species concept Aristotle और Plato ने propose किया था Aristotle basically Plato का student था इस concept के मताबिक a certain pattern of features is found in each organism and all members of species show maximum equality in this format इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है अगर इस definition को अगर हम देखें तो इसके अंदर तमाम जो species के members होते हैं उनके अंदर एक certain pattern होता है features का जानि उनके अंदर कुछ खास characters होते हैं कुछ खास features होते हैं और ये जो features हैं ये उस species के तमाम member के अंदर मौजूद होते हैं पर जापल अगर हम dogs की बात करें dogs की एक species है तो उस species के अंदर एक खास pattern होगा क्यूंकि typological species concept जो है basically इसमें species को morphological characters की बेसके पर define किया जाता है तो एक जो species है उसके अंदर एक खास किसम का pattern मौजूद होता है एक खास किसम के characters मौजूद होते हैं और ये character उस species के तमाम members के अंदर मौजूद होते हैं अब typological species concept के मताबिक species दो किसम की होती है एक monotipic species और दूसरी polytipic species monotipic species के क्या मौद है monotipic species से मौद है क्योंकि हमने typological species concept के अंदर बात की के एक species के जो members होते हैं उनके अंदर एक खास pattern होता है ये एक set of organisms हैं जो एक जैसे features को share करते हैं तो अगर ये जो characters का pattern है वो तमाम animals के अंदर एक जैसा है यानि species के तमाम members जो है एक ही pattern रखते हैं specific species केहेंगे लेकिन sometime ऐसा होता है कि एक species के तमाम member के अंदर एक pattern के बजाए दो या तीन pattern हो सकते हैं तो इस सुरत में हम इसको monotipic species के बजाए polytypic species केहेंगे typological species concepts के कुछ pastulates हैं जिसमें पहला pastulate ये है कि species consist of similar individuals sharing same essence यानि पहली बात ये कि typological species concept के मताबिक तमाम जो species के members होते हैं वो एक जैसे होते हैं और एक जैसे characters को share करते हैं दूसरी बात each species is separated from all others by sharp discontinuity यानि एक species के जो members हैं वो आपस में तो एक जैसे होते हैं अल्दो के minor differences उनके अंदर हो सकते हैं लेकिन जब हम किसी दूसरी species के बात करते हैं तो दूसरी species से ये different होते हैं उनमें sharp differences मौजूद होते हैं बसला अगर एक कोई pattern है जिसकी base के उपर हमने तमाम species के members को एक group के अंदर रखा हुआ है तो जब हम किसी दूसरी species के बात करेंगे तो उसके अंदर वो pattern नहीं होगा उसमें sharp difference होगा इसी तरीके से अगर तीसरा पास्टूलेट देखें तो each species is completely constant through time यानि एक species जो है वकत के साथ वो constant रहती है उसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा changes नहीं आती इसी तरीके से इसका जो आखरी पास्टूलेट है there are strict possible limits to variations within any one species यानि अगर एक species के अंदर हम बात करें although के एक species के members के अंदर variations मौजूद हो सकती है लेकिन ये variations कितनी है उसकी limit होती है अगर उस limits से exceed कर जाती है कोई variation तो फिर वो species नहीं रहती फिर different species आ जाती है तो एक species के जो members है उसके अंदर जो variation की limit है वो defined है तो ये चार पास्टूलेट्स थे टापलॉजिकल species concepts के अगर हम इसकी example की बात करें तो two macaw species blue and yellow और scarlet ये दोनो different species consider की जाती है although के इनका geographical area same है इनका जो habitat है वो overlap करता है लेकिन इसके बावजूद जब ये breed करते है तो ये hybrid produce नहीं करते है ये सिर्फ उस वरत में hybrid produce कर सकते है जब इनकी breeding captivity के अंदर करवाई जाए तो टापलॉजिकल species concept के अंदर basically हम ऐसे organisms को रखते हैं जो के morphologically similar होते हैं या कुछ sets को वो share करते हैं यानि कुछ characters को वो share करते हैं लेकिन ये जो characters हैं ये दूसरी species के member से different होते हैं झाल जाए जो करते हैं